श्रावस्ती के भिनगा कोतवाली क्षेत्र में पुलिस ने संदिग्ध परिस्थितियों में विवाहिता का शव बरामद किया है, जिसकी सूचना पर मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया और मामले की जांच में जुट गई। कासगंज के जिला अस्पताल में विश्व रक्तदान दिवस पर रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें रक्तदाताओं को प्रमाण पत्र देकर सम्मानित किया गया। इस दौरान सी एम ओ सहित अन्य स्वास्थ्यकर्मी मौजूद रहे। किसानों ने अल्टीमेट्स देते हुए कहा कि सोलह जून तक प्रधानमंत्री से संवाद के लिए सार्थक सूचना नहीं मिली तो सत्रह जून को एक लाख हस्ताक्षर युक्त ज्ञापन जिला मुख्यालय पर जिलाधिकारी को देकर सवाल खड़े करेंगे। कानपुर में लूट की घटनाओं पर लगाम लगाने के लिए कमिश्नरेट पुलिस ने नई पहल की शुरुआत की है। पश्चिम जोन के सभी थानों में उड़न दस्ते बनाए गए हैं। सादे कपड़ों में तैनात पुलिसकर्मी लुटेरों पर नजर रखेंगे। कानपुर विकास प्राधिकरण यानी के डी ए की एक सौ चालीसवीं बोर्ड बैठक में अहम फैसले लिए गए। शताब्दी नगर, महावीर नगर और जवाहरपुरम विस्तार योजना के लेआउट में संशोधन किया गया। इसमें एक सौ पचास प्लॉट लोग खरीद सकेंगे। वहीं बोर्ड बैठक में तेरह दशमलव सात चार अरब का बजट स्वीकृत किया गया है। गंगा में फ्लोटिंग रेस्टोरेंट के लिए चार करोड़ रुपए प्रस्तावित किए गए हैं। भीषण गर्मी में विकास भवन में लगे ट्रांसफार्मर में अचानक आग लग गई, जिसमें जिससे अफरा तफरी का माहौल हो गया। सूचना पर पहुंचे दमकल कर्मियों ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। फेसबुक अलर्ट और मेरठ पुलिस की समझदारी ने एक शख्स की जान बचा ली, जहां पारिवारिक विवाद के चलते युवक फेसबुक पर लाइव सुसाइड करने जा रहा था, तभी अमेरिका से अलर्ट आया और सात मिनट में पुलिस ने प्रोफेसर की जान बचा ली। कानपुर पुलिस कमिश्नर की जनसुनवाई केंद्र में फरियादी फरियाद लेकर पहुंचा, लेकिन पुलिस मामले में कोई कार्रवाई नहीं कर रही है। वहीं पीड़ित रिंकू न्याय पाने के लिए दर दर भटक रहा है, जिसको लेकर आज कमिश्नर कार्यालय की जनसुनवाई केंद्र में पुलिस के उच्च अधिकारियों से गुहार लगाई। आरोपी प्रेमी को गिरफ्तार किया जाए और पत्नी वापस बरामद की जा सके। जबकि पीड़ित रिंकू ने बताया कि उसका एक छोटा सा बच्चा है, जिसको लेकर वो काफी परेशान है। कानपुर में एक अज्ञात पुरुष का शव मिलने से क्षेत्र में हड़कंप मच गया। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है और मामले की जांच में जुट गई है। कासगंज जिले के गंज डुंडवारा नगर में प्रथम स्थापना दिवस मनाया गया। स्थापना दिवस के दौरान सी एच सी में मरीजों को फल बांटे गए। इस दौरान ट्रस्ट के सभी पदाधिकारी मौजूद रहे। यू पी के कानपुर में उत्तर प्रदेश में भी अगले चार दिनों तक लू व तपन से राहत के आसार नहीं है। सत्रह जून के बाद पूर्वांचल के तराई वाले इलाकों में हवा का रुख बदलेगा। पछुआ के बजाय पुरवाई बहेगी और बादलों का डेरा रहेगा। मौसम विभाग के मुताबिक उन्नीस जून के बाद मानसून की गतिविधियां चालू हो सकती हैं। हरदोई बिलग्राम में पुलिस मुठभेड़ में जानलेवा हमले का आरोपी घायल हो गया। पुलिस ने घायल को इलाज के लिए जिला अस्पताल में भेज दिया। आरोपी के पास से एक तमंचा, एक कारतूस व एक खोखा और चाकू भी बरामद किया गया है।
शहर क्षेत्र में भीषण गर्मी में पानी की समस्या को लेकर कई क्षेत्रों में हाहाकार मचा हुआ है। आज पानी को लेकर परेशान कई क्षेत्रों की महिलाएं खाली बर्तन लेकर जल संस्थान कार्यालय पहुंची। वहीं सूचना पर पहुंचे पूर्व केंद्रीय मंत्री ने अपने समर्थकों के साथ जी एम का घेराव किया। सिर्फ पानी दो पानी के नारे लगाते हुए मांग पूरी न होने तक प्रदर्शन जारी रखने की बात कही।